नमस्कार, आप live cities देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूं वसीम खान। देखिए, Upendra Kushwaha ने एक बड़ा ट्वीट किया है, बड़े सवाल को खड़ा किया है अपने ट्विटर हैंडल पर ट्वीट करके मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर निशाना साधा है। साथ ही JDU के तमाम जो कुशवाहा समाज से जो नेता आते हैं उन्हें भी ये कहते नजर आ रहे हैं कि आप लोगों को लग रहा था कि Upendra Kushwaha आप लोगों के रास्ता के बाधक बने हुए हैं और कहीं ना कहीं अब तो Upendra Kushwaha JDU में है भी नहीं, फिर आखिर हकमारी कैसे हुई? एक बड़ा सवाल Upendra Kushwaha ने उठाया है। देखिए क्या कुछ Upendra Kushwaha ने अपने ट्विटर हैंडल पर ट्वीट करके निशाना साधा है, सवाल खड़े किए हैं, वो हम आपको सुनाने जा रहे हैं। देखिए, Bihar विधान परिषद की सदस्यता से मेरे इस्तीफे के कारण रिक्त पद पर नए मनोनयन के बाद संभवतः JDU के मेरे उन मित्रों का भ्रम टूट ही गया होगा जिनको गलतफहमी हो रही थी कि Upendra Kushwaha के कारण उनकी हकमारी हो गई या हो रही थी। एक बड़ा सवाल ट्वीट के माध्यम से खड़ा कर रहे हैं। आगे लिखते हैं, अब क्या हुआ, अब तो Upendra Kushwaha आपके रास्ते में बाधक नहीं है, ये स्पष्ट जो है वो अपने ट्वीट के माध्यम से Upendra Kushwaha खड़े कर रहे हैं। देखिए, Upendra Kushwaha ने इस्तीफा दे दिया और उसके बाद JDU के तरफ से मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के विचार विमर्श के बाद और कहीं ना कहीं JDU ने आगे किया Bihar के पूर्व मुख्यमंत्री भागवत झा आज़ाद के पुत्र राजवर्धन झा आज़ाद को JDU ने MLC बनाया, मनोनीत किया और उसके बाद Upendra Kushwaha ने एक बड़ा सवाल खड़ा किया है कि आखिर हकमारी, देखिए कुशवाहा समाज को लेकर के Upendra Kushwaha आवाज़ बुलंद कर रहे हैं और अब तो ये भी कहते नजर आ रहे हैं कि जब JDU में था तो कई साथियों को लगता था कि Upendra Kushwaha के आने से उनकी हकमारी हो रही है, उनके रास्ता के बाधक बने हुए हैं, मगर अब तो JDU में Upendra Kushwaha है भी नहीं। आखिर उसके बावजूद ब्राह्मण समाज से ही राजवर्धन झा आज़ाद को आगे किया गया तो हकमारी हुई है, तो यह सवाल भी खड़ा कर रहे हैं और कहते नजर आ रहे हैं कि आखिर Upendra Kushwaha जब हैं नहीं तो फिर जो हकमारी हुई है उस पर क्या कहेंगे। JDU के नेताओं से भी पूछ रहे हैं सवाल और ट्वीट करके निशाना भी साधा, एक बड़ा सवाल खड़ा किया है। देखिए, जिसकी जितनी संख्या भारी उतनी उसकी हिस्सेदारी, मगर अब Bihar विधान परिषद में कुशवाहा जाति से सिर्फ एक नेता JDU के तरफ से हैं, JDU कोटे से हैं, वो हैं रमेश्वर कुमार महतो, जो कि कुशवाहा समाज से ही आते हैं। और अब Upendra Kushwaha के इस्तीफे के बाद राजवर्धन झा आज़ाद को आगे किया गया है। खैर, एक बड़ा सवाल, एक बड़ा प्रश्न Upendra Kushwaha ने खड़ा कर दिया है। सवाल भी पूछ रहे हैं, प्रश्न भी खड़ा कर रहे हैं। खैर, इस वीडियो में इतना ही। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।